जय श्री कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप? अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने घरों में खुश होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके YouTube channel Hare Krishna Vastu tips में। कौन नहीं चाहता कि उसके जीवन की हर समस्या उससे कोसों दूर हो जाए, उसके घर में माता लक्ष्मी का स्थिर वास हो, कारोबार में बरकत हो, उसके घर में कोई भी व्यक्ति बीमार न हो, सबका स्वास्थ्य ठीक रहे, जो ग्रह कलेश है वो दूर हो जाए, जितनी भी नेगेटिविटी है घर से बाहर चली जाए। अगर आप भी ऐसा चाहते हैं तो आज मैं आपके लिए lal kitab के कुछ ऐसे ही टोटके लेके आई हूँ जिसको करने से आपके जीवन की कैसी भी समस्या उससे आपको निजात मिल जाएगी। उपाय बताने से पहले आप सबसे एक निवेदन करना चाहती हूँ, अगर वीडियो पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करते समय बेल के बटन को ज़रूर दबाएं जिससे कि मेरे चैनल की सारी नोटिफिकेशन आप तक अवश्य पहुंचे। तो चलिए उपाय की तरफ चलते हैं। आज lal kitab के कुछ अचूक से टोटके और उपाय मैं लेकर आई हूँ जिसको करने से जीवन की जो भी समस्या है वो अवश्य दूर होगी। हर एक इंसान के व्यक्ति के जीवन में कारोबार को लेकर बहुत सारी समस्याएं होती हैं। अगर आपके जीवन में भी कारोबार को लेकर समस्याएं हैं, बरकत नहीं है कारोबार में, व्यवसाय बिल्कुल अच्छा नहीं चल रहा है, तो घर के परिवार के जितने भी सब सदस्य हैं वो सब ज़मीन पे बैठ के खाना खाना शुरू कर दें। और आपने करना क्या है कि शनिवार के दिन एक जटा वाला नारियल चाहिए आपको, पानी वाला नारियल जो होता है वो ले लीजिए। उसे जो घर का मुखिया है उसके सर से सात बार क्लॉकवाइज की तरह घुमा के बहते पानी में छोड़ दीजिए। ये उपाय करके देखिए, आपके व्यवसाय में, आपके कारोबार में वृद्धि होने लगेगी, बरकत होने लगेगी। दूसरा, आपके घर में कोई आए ना आए दिन बीमार रहने लगता है, स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता है, या कोई लंबे समय से काफ़ी ज़्यादा बीमार है और वो ठीक नहीं हो पा रहा, दवाई भी करवा रहे हैं, इलाज भी करा रहे हैं, फिर भी आराम नहीं मिल पा रहा, तो आपने करना क्या है, रविवार के दिन, संडे के दिन आपको एक तांबे का चकोर टुकड़ा चाहिए। उसे लेकर उस व्यक्ति के सर से सात बार क्लॉकवाइज घुमाकर मिट्टी में गाड़ दीजिए। ये उपाय करके देखिए, जो उसकी अगर दवाई करा रहे हैं तो दवाई का असर होने लग जाएगा, उसका जो स्वास्थ्य ठीक नहीं, स्वास्थ्य ठीक होने लगेगा। मगर हाँ, समय समय पे डॉक्टर को ज़रूर दिखा लीजिएगा, आपका जो व्यक्ति घर में बीमार है वो ठीक हो जाएगा। तीसरा उपाय क्या है, अगर परिवार में आपको सफलता चाहिए, कारोबार में सफलता चाहिए, जीवन में सफलता चाहिए और धन वृद्धि के सारे रास्ते खोलना चाहते हैं, तो आपने करना क्या है, तिजोरी, अलमारी, आपने जो भी है घर में, आप जहाँ भी पैसा रखते हैं या आपके जो भी जेवर रखते हैं, वहाँ पे आपने करना क्या है, एक चांदी की चकोर टुकड़ा रखना है। छोटा सा ही चकोर टुकड़ा ले लीजिए, या तो फिर एक आप चांदी का हाथी भी ले सकते हैं अगर आपकी क्षमता है। तो ये चीज़ आप अपने उस स्थान पर ज़रूर रखें, इससे माता लक्ष्मी आकर्षित होती हैं और आपके घर में स्थिर वास करते हैं, आपके घर में धन वृद्धि होने लगती है, आपको हर एक कार्य में सफलता मिलने लग जाती है। तो ये छोटा सा अचूक सा उपाय ज़रूर करें। कर्ज से मिलती है मुक्ति। जी हाँ, lal kitab का आज मैं ऐसा अचूक सा टोटका बताने जा रही हूँ। अगर कर्ज बहुत ज़्यादा हो चुका है, कर्ज दूर करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपने करना क्या है, आप हर रोज कौवे को रोटी खिलाना शुरू कर दीजिए जी, जिससे कि आपका राहु, केतु और शनि की कृपा दृष्टि प्राप्त होगी और आपका जो कर्जा है वो दूर होने के सारे रास्ते खुलने लग जाएंगे। और आपने करना क्या, वही रात में आप सोने से पहले अपने सिरहाने के तरफ जहाँ पे आप सोते हैं वहाँ सिरहाने की तरफ एक बर्तन ले लीजिए। बर्तन पात्र आप कोई सा भी ले सकते हैं, कटोरी ले लीजिए। आपने उसके अंदर जौ पूरी भर देनी। आप कटोरी ले रहे हैं तो पूरी कटोरी के अंदर आप जौ भर दीजिए, या कोई बड़ा पात्र ले रहे हैं तो उसके अंदर आपको जौ चाहिए। जौ से उस बर्तन को भर के आप जहाँ पे सोते हैं वहाँ पे सिरहाने के पास रख दीजिए, या तो फिर आप अपने पलंग के नीचे भी रख सकते हैं। इसको रखने के बाद अगले दिन आपने सुबह उठ जाना है और इसको करना क्या है, या तो किसी गरीब को आप दान दे दीजिए, या तो फिर आप जानवरों को या पक्षियों को ये जौ खिला दीजिए। ये उपाय करके देखिए, जितना भी कर्जा है वो दूर होने लगेगा, आपके घर में माता लक्ष्मी का स्थिर वास होने लगेगा। बहुत छोटा सा मगर अचूक कारगर ये उपाय है कर्ज मुक्ति के लिए। धन प्राप्ति करना चाहते हैं, धन प्राप्ति के लिए सारे मार्ग खोलना चाहते हैं, तो आपने करना क्या है, शुक्रवार के दिन, शुक्रवार के दिन भी कर सकते हैं। करना क्या है, आपने या तो किसी भी दिन कर सकते हैं, अपनी अलमारी में या जो भी आपकी तिजोरी है, अगर वहाँ पे आप जो सोने या जेवरात रखते हैं वहाँ से आप उसे उठा के शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी के समक्ष रख के उसकी विधि विधान से पूजा आराधना कीजिए, जिस प्रकार आप माता लक्ष्मी की पूजा आराधना करते हैं। मतलब पंचामृत से स्नान आदि करा दिया, छिड़काव कर दिया उससे, या तो गंगा जल का छिड़काव करने के बाद हल्दी कुमकुम लगाए, अक्षत चढ़ाए, पुष्प चढ़ाए, धूप दीप दिखाएं और आरती करें माता लक्ष्मी की, और संभव हो सके तो लक्ष्मी सूक्त का पाठ करें। तो हर शुक्रवार का एक नियम बना लीजिए, इस प्रकार करिए। अगर नहीं तो फिर आप बृहस्पतिवार के दिन भी इस उपाय को कर सकते हैं। इसको करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होगी, आपके घर में अचानक धन प्राप्ति के रास्ते खुलेंगे। अगर धन वृद्धि नहीं हो रही है तो धन वृद्धि होने लगी। अगर भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा है, जी हाँ, आप चाहते हैं कि आपका भाग्य आपका साथ दे, आपका आपकी जो सोई हुई किस्मत है वो चमक जाए, तो आपने करना क्या है कि जहाँ भी आप चाहते हैं इस तरह की कोई भी समस्या है वो दूर हो जाए, तो आसपास के मंदिर चले जाइए। जो भी आपके घर के आसपास मंदिर है या जो भी आप जहाँ भी जा सकते हैं, आपकी जो भी क्षमता और क्षमता के अनुसार ज़रूरतमंद लोगों को खाना खिला सके। एक व्यक्ति को, दो व्यक्ति को, जो आपकी क्षमता है उस क्षमता के अनुसार आप किसी भी दिन जाके अपने घर के आसपास जो भी मंदिर है वहाँ पे किसी भी ज़रूरतमंद को भोजन एक समय का खिलाएं। इससे जो आपके पूर्वज हैं उन पूर्वजों का आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा, आपके जीवन की हर समस्या कोसों दूर चली जाएगी। और हर रोज संभव हो सके तो काले कुत्ते की सेवा करना ना भूलें, अर्थात कि आप अगर जो भी रोटी बनती है या कुछ भी, आप काले कुत्ते को ज़रूर से ज़रूर खिलाएं। इससे आपका जो भाग्य साथ नहीं दे रहा, आपका भाग्य साथ देने लगेगा। अगर आपके पैसे भी कहीं अटके हुए हैं तो वो पैसा भी आपको मिल जाएगा। तो ये छोटे छोटे से अचूक से उपाय हैं जो lal kitab के आज मैं खास तौर से आपके लिए लेके आई हूँ, इसे करिए, इससे आपके जीवन की हर समस्या ज़रूर दूर होगी। और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। और आपको अगर आपके जीवन में ये उपाय करने से जो भी परिवर्तन आता है उस परिवर्तन को ज़रूर से ज़रूर आप कमेंट्स बॉक्स में लिखिएगा, जिससे कि पढ़ने के बाद मुझे भी अच्छा लगे कि आपके जीवन में परिवर्तन आया। और हाँ, जय श्री कृष्णा लिखना भी ना भूलें। अब मुझे आगे दीजिए, फिर आऊँगी इसी तरह के बहुत छोटे छोटे से अचूक से उपाय के साथ में, जिसको करने से आपके जीवन की कैसी भी समस्या आपसे कोसों दूर चली जाएगी। अब मुझे आज्ञा दीजिए, जय श्री कृष्णा।